क्या आपने जंगली कुत्तों को हाइना पे हमला करते हुए देखा है? क्या आपने कभी जंगली कुत्तों को दूसरे जानवरों को खाते हुए देखा है? जंगली कुत्ते बेहत खतरनाक होते हैं और अपने शिकार को नोच कर खा जाते हैं आज हम आपको जंगली कुत्तों के दस ऐसे अटैक्स दिखाने वाले हैं जिनने देखकर आप भी हैरान रह जाएंगी जंगली कुत्तों के हाथ आज एक हिरन लग गया है और वे उस पर अपने नुकीले दांतों से हमला कर रहे हैं उन में से एक कुत्ता हिरन को पीछे से पकड़ता है और उसके शरीर पर एक बड़ा खाव बना देता है लेकिन हिरन किसी तरह से उनके शिकंजे से निकल जाती है और उन्हें अपने सींग से डराने की कोशिश करने लगती है लेकिन कुत्ते भी पीछे अटने वालों में से नहीं है और वे उस हिरन को खेर कर उस पर हमला करना शुरू कर देते हैं कुछी देर में खायल हिरन के पेट में उसका मांस नीचे लटक जाता है लेकिन वो कुत्तों का सामना करते हुई वहां से निकलने की कोशिश करती है मगर जंगली कुत्तों से बचना इतना असा नहीं है वे अगले ही पल हिरन को पकड़ कर नीचे गिरा देते हैं और अपने दाथ उसके शरीर पर गढ़ाना शुरू कर देते हैं थोड़ी देर में कुत्ते हिरन के पूरे पेट को फार देते हैं और उसका मांस खाने लग जाते हैं वो हिरन जिन्दा तो रहती है लेकिन खुद की कोई मदद नहीं कर पाती एक हाइना जंगली कुत्तों के बीच में फंस गया है कुत्तों के ये जंड बहुत बढ़ा है और हाइना को नोच खाने की पूरी कोशिश कर रहा है वही हाइना भी अपनी जान को इस बड़ी मुसीबत से चुडाने के लिए छट पटा रहा है लेकिन जंगली कुत्तों के सामने उसकी एक भी नहीं चल रही वैसे देखा जाए तो हाइना आकार में चंगली कुत्तों से बड़ा और खुंखार होता है लेकिन या उसके सामने चंगली कुत्तों का एक बहुत बड़ा चुंड है जो से किसी भी पल मार गिराने के लिए तयार है खुंखार हाइना भी इस चुन्डी के सामने खुद को लाचार ही समझ रहा है समय बीतने के साथ ही हाइना पर जंगली कुट्टों का हमला भी और खुंखार होता जा रहा है कुछ कुट्टे उस हाइना के पीट पर बार बार हमले करने लगे हैं तो वही कुछ कुछे हाइना के पैर पर काटने की कोशिश कर रहे हैं। हाइना उसके इस चंगल से निकलने की कोशिश भी करता है, लेकिन हर बार उसकी कोशिश नाकाम ही रहती है। और दोनों जानवरों के पीच यह लडाई ऐसे ही चलती रहती है। दो जंगली कुछों के हाथ एक इंपाला लग गया है। कुछों ने अपने शिकार को पीछे से पकड़ रखा है। और इंपाला के लाख जोर लगाने पर भी उसे आगे नहीं बढ़ने दे रहे। जंगली कुछों काफी खुखार होते हैं। और जब बात शिकार की आती है तो वे अपनी पूरी जान लगा देते हैं। इंपाला इन कुछों के चंगल से बचने की बहुत कोशिश करता है। लेकिन कुछों के पकड़ इतनी मजबूत होती है कि वो खुद को लाचार ही पाता है। थोड़ी देर में जंगली कुटे इंपाला के पेट को फाड़ना शुरू कर देते हैं। मगर इंपाला अपनी जग ऐसे टस्से मस नहीं होता और इसी कोशिश में रहता है कि किसी तरह वहां से भागने में सफल हो जाए। जंगली कुटों का रवया काफी आकरामक होता है और वे कुछी देर में इंपाला के पेट का मास निकाल कर खाना शुरू कर देते हैं। आखर में इंपाला नीचे गर जाता है और तब ही वहां जंगली कुटों का एक बड़ासा छुंड भी पहुँच जाता है। ये पूरा जुंड इंपाला पर तूट पड़ता है और कुछी दिर में इंपाला को मार कर उसके शरीर को नोच खाता है। नमब सब्वन वाइल डाग्स अटाग हैर। जंगली कुटों को कुखार शिकारी माना जाता है। क्योंकि इनका शिकार करने का तरीका कभी-कभी इतना खतराख होता है कि देखने वाले की रूप इकाम जाती है। तब ही एक जंगली कुटा उस खरगोश के बिल को खोदने में लग जाता है और कुछी देर में उसे बिल से बाहर निकालने में खामयाब हो जाता है। जंगली कुट्टा अपने शिकार को अपने चबडे में तबाए जैसे ही बार निकलता है तो बाकी के कुट्टे भी उस शिकार पर तूट पड़ते हैं दो कुट्टों के पास उस खरगोश का सिरा जाता है तो दो कुट्टों के हिस्से में खरगोश का धढ़ाता है बिचारे खरगोश की तरदनाक मौत होती है और जंगली कुट्टों को खाना बिल जाता है यहां कुछ विल्ड बीस्ट और जंगली कुत्तों के बीच में लडाई चल रही है कुत्ते विल्ड बीस्ट को अपना शिकार बनाना चाहते है लेकिन विल्ड बीस्ट उन्हें बार बार अपने सिंग से मार कर वहां से भगा देते है जंगली कुटों और विल्ड बीस्ट की ये लड़ाई थीरे थीरे खदरनाक रूप ले लेती है और दोनों एक दूजे पर ताबर तोड़ हमले करने लगते हैं दोनों ही खुंखार जानवर हैं और अपने सामने आए खत्रे से फिड़ने से पीछे नहीं अटते वहां मौझूद बड़े विल्ड बीस्ट अपने बच्चों को अपने पीछे चुपा लेते हैं और कुटों को उन पर हमला करने से रोकते हैं लेकिन कुटे वहां से जाने का नामी नहीं लेते और लगातार उन पर फौंकने लगते हैं तब ही एक मौका ऐसा आता है जब एक विल्ड बीस्ट अपने चुंड से अलग हो जाता है उसे अकेला देखकर सभी जंगली कुटे उस पर भूंखे भेडिये की तरह तूट पड़ते हैं विल्ड बीस्ट इन कुटों से बचकर भागने की बहुत कोशिश करता है लेकिन उनके शिकंजे से नहीं बच पाता जंगली कुटे अगले ही पल में उस विल्ड बीस्ट को पकड़ कर नीचे गिरा देते हैं और उसके शरीर को नोच कर खाना शुरू कर देते हैं थोड़ी देर में विशाल विल्ड बीस्ट कुटों के पेट में समा जाता है एक जंगली कुटे ने अपने जबडे में मुरिक के एक बच्चे को पकड़ा हुआ है और उसे अपने साथ लेकर जा रहा है बच्चा अपनी जान मचाने के लिए चिला रहा है और उस कुटे के मुझे निकलने की कोशिश कर रहा है मगर जंगली कुटे की पकड़ से खुद को निकालने में खामयाब नहीं हो पा रहा है जंगली कुटों वो शिकारी जान वर कहा जाता है वे अपने नुकीले दातों और पंजों से अपने शिकार पर हमला करते हैं और जब तक शिकार की जान नहीं निकल जाती उसे छोड़ते नहीं हैं जैसे ही बच्चा अपनी जान बचा कर भागने के लिए तैयार होता है तो वो जंगली कुत्ता उसे पकड़ कर जमीन पर गिरा देता है तब ही वहाँ एक और कुत्ता आ जाता है और म्रिक के बच्चे पर हमला बोल देता है दोनों कुत्ते अपने शिकार पर तूट पड़ते हैं और उसके पेट को भाड़ने में लग जाते हैं दर्थ के कारण वो बच्चा बहुत चिलाता है लेकिन जंगली कुत्तों को उस पर थोड़ी भी दया नहीं आती और वे उसे नोचने में लगे रहते हैं आखरकार दोनों कुत्ते उस मरिक के बच्चे को मार डालते हैं और उसके पेट को भाड़कर उसका मांस खाने लग जाते हैं एक भैस को जंगली कुत्तों के एक बड़े जुणने खेर रखा है वैसे तो भैस का साइज उन कुत्तों की तुलना में बहुत बड़ा है लेकिन कुट्टों की संख्यादिक है और वे काफी खुंखार भी है जिन देखकर भैस भी उनसे थोड़ा सहम जाती है कुछ कुट्टे भैस पर पीछे से हमला कर उसे नोचने लगते हैं तो कुछ कुट्टे उसके सामने सुस पर हमला करने की कोशिश करते हैं भैस उन कुट्टों को भगाने के लिए चिलाती है मगर उन कुट्टों पर उसका कोई असर नहीं होता दीरे दीरे कुट्टों का हमला बढ़ जाता है और वे भैस के पीट पर मौझूद बड़े हरनिया को काटने लग जाते हैं वहीं जंगली कुत्तों के लगातार हमले भैस की पीट और पेट पर एक बड़ा खाव बना देते हैं अपने शरीर पर काफी खाव होने के बावजूद भी भैस उनकोंखार कुत्तों का सामना करने से पीछे नहीं अगती मगर थोड़ी देर में कुत्ते उस भैस की चोट से मांस को खीच कर खाना शुरू कर देते हैं और अब भैस भी लड़ खड़ा कर नीचे गर जाती है भैस की गरते ही सभी जंगली कुत्ते उस पर तूट पड़ते हैं और उसके शरीर को नोच खाते हैं यहां पर एक बेवी कुड़ू और एक चंगली कुत्ते की बीच रडाई चल रही है कुत्ता जैसे उस कुड़ू को करदन से पकड़ने के लिए आगे बढ़ता है वो कुड़ू अपनी चान बशा कर भागना लगता है लेकिन चंगली कुत्ता भी कम नहीं है वो असानी से अपने शिकार को हाथ से जाने देने वालों में से नहीं है वो तुरंथी कुड़ू को पीछे से पकड़ कर डोचना शुरू कर देता है कुड़ू एक शाकाहरी जानवर है जो हेरन की तरह दिखाई देता है आम तोर पर ये चुंड में ही गूनते हैं लेकिन कई बार जंगली कुत्तों और दूसरे खुंखार जानवरों का शेकार बन जाते है इदर कुछ देर में वो कुड़ू खायल होकर नीचे गर जाता है और कुड़ू दर्द के कारण बहुत तेश चिलाता भी है मगर कुड़ू उसकी एक नहीं सुनता और उसके पेट को फाड़ने में लगा रहता है कुछी देर में वो कुड़ू अपनी चान से हाथ धो बैठता है और कुड़ू उसके बांस को स्वाथ से खाने में लग जाता है तब ही वहां कुछ और जंगली कुड़ू बी आ जाते हैं और अब सबी मिलकर कुड़ू के मास को खाने में लग जाते हैं कुछ जंगली कुट्टे के औरक्स को अपने शिकंजे बे लेकर यहां से वहाँ कसी इट रहे हैं औरक्स खुद को इस शिकारी खेमे से छुडाने के लिए उने अपने सीन्ग से मारने की कोशिश कर रहा है लगिन इन जंगली कुट्टों के सामने उसकी एक भी नहीं चल रही कुट्टे उस औरक्स को खेर कर उस पर हमला करना शुरू कर देते हैं कुछ कुट्टे उसकी पूंच को फकड़ लेते हैं और उसे नीचे गिराने की कोशिश में लग जाते हैं तो कुछ कुट्टे उसके सींग को अपने दाटों से फकड़ लेते हैं थोड़ी देर में वे जंगली कुट्टे उस औरक्स को नीचे गिराने में खामयाब हो जाते हैं और उसकी पीट पर अपने नुकीले दाट करढ़ाने लग जाते हैं उस औरक्स के दल और छटपटाहत को देखने के बाद भी कुट्टे उसे नहीं छोड़ते और अपने शिकार को नोचने में लगे रहते हैं इन मेंसे एक जंगली कुट्टा उस औरक्स के चबड़े को पकड़ कर बैठ जाता है जबकि बाकी के कुट्टे उसकी पीट पर गाव बनाने में लगे रहते हैं थोड़ी देर में औरक्स भी समझ जाता है कि वो कुट्टों के चंगल से नहीं छूट सकता और वो चुपचाब बैठ जाता है इदर कुट्टे अपने शिकार को काट कर खाने में व्यस्त हो जाते हैं कुट जंगली कुट्टों ने एक वार्थोग को अपना शिकार बनाया हुआ है वो वार्थोग खुद को बचाने के लिए बहुत कोशिश करता है लेकिन जंगली कुट्टों के सामने उसकी एक नहीं चलती और कुट्टे उसे लगाता और नोचते भी रहते हैं कभी वे कुट्टे उस वार्थोग को काटते हैं तो कभी उसे एक जगह से दूसरी जगह खसीटने लगते हैं वार्थोग भी एक शिकारी जानवर है और अपने शिकार को तड़पा कर मारता है लेकिन जंगली कुट्टों के छुंड के आगे वो भी लाचार है और कुछ नहीं कर पाता वार्थोग दर्द से चिलाता रहता है और कुट्टों के पकड़ से चूटने के लिए आगे बढ़ने की कोशिश करता है लेकिन हर बार उसके हाँ तो निराशा ही लगती है जंगली कुट्टों पर वार्थोग की चीक और दर्द का कोई भी इसर नहीं होता और वे अपने खाने का मज़ा लेने में लगे रहते है कुछ ही देर में जंगली कुट्टों के वार्थोग से वार्थोग अधिक खायल होकर वहीं गिर जाता है दर्च से परिशान वार्थॉग बहुत तड़ता है लेकिन कुत्तों को उस पर बिल्कुल भी दया नहीं आती आखिर में वार्थॉग तड़ते हुए मर जाता है और जंगली कुत्ते उसके पूरे शरीर को नोच कर खा जाते हैं तो देखा आपने कैसे जंगली कुत्ते अपने शिकार को पकड़ते हैं और पिर उसके मरने के बाद उसके शरीर को नोच खाते हैं अगर आपको इवीडियो अच्छा लगा हो तो इसे लाइक और शेयर करना ना पूले इस चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन जरूर दबाएं और आने वाले सबी वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले पाएं तो चल्दी आपसे मिलते हैं एक और शानदार वीडियो के साथ